तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन इंग्लैंड के खिलाफ फर्स्ट टेस्ट मैच में क्या हो सकती है। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करें ओपनर की तो Rohit sharma और के एल राहुल। मयंक अग्रवाल को नेट्स में मोहम्मद सिराज की गेंद सिर पर लगने के बाद वह पहले टेस्ट मैच से बाहर हो गए हैं। के एल राहुल इंग्लैंड के खिलाफ पहले टेस्ट मैच में Rohit sharma के साथ जुड़ने के लिए तैयार हैं। राहुल के पास स्ट्रॉन्ग एवरेज और कॉम्पैक्ट टेक्निक है जो स्टुअर्ट ब्रॉड और जेम्स एंडरसन के खिलाफ सही साबित हो सकती है। दो हज़ार अठारह में इंग्लैंड के खिलाफ आखिरी टेस्ट मैच के दौरान राहुल ने शतक बनाया था और साउथहैम्पटन में पंत के साथ भी उन्होंने अच्छी पारी खेली थी। इस बीच Rohit sharma कुछ तेज रन बनाने की कोशिश करेंगे और इंग्लैंड के गेंदबाजों की लाइन और लेंथ दूर रखेंगे। हालांकि Rohit sharma को इंग्लैंड में टेस्ट क्रिकेट में ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन वह अभी के लिए काफी है। मिडिल ऑर्डर और विकेट कीपर की बात करें तो Cheteshwar Pujara, Virat Kohli, Ajinkya Rahane और Rishabh Pant. भारतीय बल्लेबाज उसी तरह खेलेंगे जैसे वह डब्ल्यू टी सी फाइनल में खेले थे। Cheteshwar Pujara, Virat Kohli, Ajinkya Rahane और Rishabh Pant क्रमशः नंबर तीन, नंबर चार और नंबर पाँच और नंबर छह पर खेलेंगे। पुजारा एक बार फिर भारत के लिए सबसे महत्वपूर्ण बल्लेबाज होंगे क्योंकि वह एक छोर पर जमे रहेंगे और दूसरे बल्लेबाजों को फ्रीली रूप से खेल सकते हैं। हालांकि पुजारा की फॉर्म हाल में इतनी अच्छी नहीं है, फिर भी वह टीम के लिए बहुत ही अच्छे बल्लेबाज साबित हो सकते हैं। कप्तान Virat Kohli फिर से इंग्लैंड के लिए महत्वपूर्ण विकेट होंगे क्योंकि पिछली बार उन्होंने छह सौ से ज्यादा रन बनाए थे और भारत को एक अच्छा स्कोर करने दिया था। राणे और पंत हमेशा की तरह आक्रामक बल्लेबाजी करेंगे और टीम को महत्वपूर्ण रन जोड़ने में मदद करेंगे, जबकि राणे का विदेशों में रिकॉर्ड अच्छा है और पंत ओपोजिशन पर आक्रमण करने और किसी भी कंडीशन में अपने स्ट्रोक खेलने की कोशिश करेंगे। ऑलराउंडर की बात करें तो आर अश्विन और Ravindra Jadeja दोनों स्पिनर टीम इंडिया को बल्लेबाजी में भी सपोर्ट करेंगे और वह भारत को लोअर ऑर्डर में अश्योरेंस भी प्रदान करते हैं। यह एक फैक्ट की बात है कि भारत के पिछले बल्लेबाज बल्लेबाजी में अच्छे नहीं हैं और पिछले कुछ सालों में लोअर ऑर्डर के बल्लेबाज आगे बढ़ने में नाकाम रहे हैं, लेकिन अश्विन और जडेजा के साथ भारत के पास उन स्लॉट में ठोस बल्लेबाजी के ऑप्शन हैं। दोनों का ओवरसीज टेस्ट में भी अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है और वे निचले क्रम में कुछ आसान रन जोड़कर टीम की मदद कर सकते हैं। वे बल्लेबाजी के अलावा किसी भी पिच और किसी भी परिस्थितियों में बेहतरीन स्पिन गेंदबाज हैं और दोनों गेंदबाज इस बार भी बहुत ही ज्यादा विकेट लेने के लिए तैयार होंगे। बॉलर्स की बात करें तो Ishant Sharma, Mohammed Shami और Jasprit Bumrah. W T C final को खेलने वाली ट्रायो इंग्लैंड के खिलाफ पहला टेस्ट मैच खेलेगी क्योंकि वो अपने साथ काफी एक्सपीरियंस लेकर आते हैं और तीनों गेंदबाज जेन्युइन विकेट टेकर हैं और नई और पुरानी गेंद से महत्वपूर्ण विकेट लेकर मैच का रंग तेजी से बदल सकते हैं। शमी गेंद को दोनों तरफ से स्विंग करा सकते हैं और पुरानी गेंद से विशेष रूप से खतरनाक हैं। इस बीच बुमराह एक अच्छे सीम मूवमेंट के लिए जाने जाते हैं और अच्छी लाइन और लेंथ से विकेट ले सकते हैं। हालांकि तीनों को जेन्युइन स्विंग गेंदबाज नहीं माना जाता है, लेकिन वो चीजों को सटीक रखकर अपनी लाइन और लेंथ को मिलाने में अच्छे हैं और ये तीनों गेंदबाज इंडिया के लिए विकेट लेने के लिए तैयार होंगे। तो इंडिया की playing eleven first test match के लिए इंग्लैंड के खिलाफ इस प्रकार हो सकती है। Rohit Sharma, K L Rahul, Cheteshwar Pujara, Virat Kohli captain, Ajinkya Rahane, Rishabh Pant wicket keeper, Ravichandran Ashwin, Ravindra Jadeja, Mohammed Shami, Ishant Sharma, Jasprit Bumrah. तो आज की वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।